भगवान की जय जय जय। बोले देवाधिदेव श्री चंदा प्रभु भगवान की जय जय जय। बोले चिंतामणि पार्श्वनाथ भगवान की जय जय जय। बोले श्री Mahaveer Bhagwan की। गुणायतन प्रणीता संघ का समाधान प्रवर्तक, भावना युग प्रवर्तक, बोले परम पूज्य Muni Shri 108 Praman SagarJi Maharaj की। बोले परम पूज्य मुनि श्री अरह सागर जी महाराज की। तीर्थराज शंभेशेखर की तलहटी में स्थित गुणायतन परिसर से आत्मविकास का दिव्य सदन, जैन सिद्धांतों की वैज्ञानिक प्रयोगशाला, जहां बोलेगा समरण, समर, अ, समोषण, सत्य और संस्कृति का सजा भव्यतान, कदम मिलाकर चल पड़े धर्म और विज्ञान। ऐसे गुणायतन से हम और आप शंका समाधान का कार्यक्रम प्रारंभ करें। उसके पूर्व पारस चैनल और प्रमाणिक ऐप के माध्यम से जो इस कार्यक्रम को देख और सुन रहे हैं और यहाँ पर उपस्थित समस्त श्रावक श्राविकाओं की उससे परम पूज्य मुनिवर के श्री चरणों में नमन करते हुए विश्वविख्यात टीवी चैनल का कार्यक्रम शंका समाधान का कार्यक्रम हम और आप प्रारंभ करेंगे। दोनों हाथ ऊपर उठा के हाथ जोड़ लें, नमन करेंगे, बोलेंगे हे मुनिवर नमोस्तो, हे गुरुवर नमोस्तो, हे मुनिवर नमोस्तो। आइए हम और आप शंका समाधान का कार्यक्रम प्रारंभ करें। उसके पूर्व मैं उन शुद्धि श्रावकों को आमंत्रित करूंगा जिन्होंने आज गुणायतन का अवलोकन किया, अनुभव केंद्र का अवलोकन किया और देखने के बाद इनके भाव बने गुणायतन से जुड़ने के। ऐसे शुद्धि श्रावकों को सम्मान सहित आमंत्रित करूंगा। वे आएंगे, परम पूज्य मुनिवर के श्री चरणों में नमन करते हुए गुरु वंदना का सौभाग्य प्राप्त करेंगे और हमारे गुणायतन परिवार के जो भी शुद्धि ट्रस्टी श्रावक हैं इनका सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करेंगे। आइए मैं सबसे पहले आमंत्रित करूं, उसके पहले जी जिन्होंने इस गुणायतन के जिनालय को स्वर्ण रूप प्रदान करने के लिए स्वर्ण दान देने के भाव रखे हैं, श्रीमती सरोज जैन, धर्मपत्नी शरद कुमार जैन, अशोक नगर, इन्होंने एक सोने की अंगूठी प्राप्त प्रदान की। जोरदार ताली बजाकर सम्मान करें। चंद्रकांता वंशल, धर्मपत्नी रूपचंद वंशल, लूना वाले, तलवंडी कोटा, इन्होंने स्वर्ण दान देकर गुणायतन को स्वर्ण रूप प्रदान किया है। निर्माण निधि से जुड़ने का सौभाग्य जिन्होंने प्राप्त किया है, श्रीमती प्रतिभा प्रदीप जैन सागर, श्री अशोक, श्रीमती सुरेखा गांधी मुंबई, एक बार ताली बजाकर इनका सम्मान करें। और आइए सूत्रधार के रूप में जुड़ने का जिन्होंने सौभाग्य प्राप्त किया है, मैं नाम की घोषणा करूंगा। मैं चाहूंगा सम्मान सहित मंच पे आके परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए गुरु वंदना का सौभाग्य प्राप्त करेंगे और हमारे गुणायतन ट्रस्ट परिवार के ट्रस्टी सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करेंगे। श्रीमान प्रमोद कुमार जी, आशा अमित योगेंद्र प्रिया पुष्प पुण्या सम्यक जैन रांची, जिन्होंने सूत्रधार के रूप में गुणायतन से जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया है और इनके और इनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा महावीर प्रसाद जी, सपना सेठी साड़म, संजय सेठी, ये दोनों आएंगे और हमारे सम्मानी प्रमोद कुमार जी परिवार ऊपर आ जाइए, श्रीफल वहीं रख दें। संजय सेठी आ जाएंगे साड़म हमारे सम्मानी सूत्रधार का सम्मान करने के लिए। और मैं चाहूँगा इन्होंने जो भाव व्यक्त की है उनकी अनुमोदना में आपकी तालियां तो बजनी चाहिए। और इसी क्रम में श्री संजीव कुमार सुपुत्र स्वर्गीय माणिक चंद जी अरिहंत कुमार जैन पानीपत, जिन्होंने सूत्रधार के रूप में जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया है, मैं सम्मान सहित आमंत्रित करूंगा। वे आए परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए गुरुवंदना का सौभाग्य प्राप्त करें और उनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा श्रीमान पुष्पेन जी सविता, शिरोमणि संरक्षक गुणायतन बांदा भोपाल, वे आएंगे गुणायतन परिवार की ओर से। हमारे सम्मानीय संजीव कुमार जी सुपुत्र माणिक चंद जी अरिहंत कुमार जी पानीपत, इनका सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करेंगे। आइए साहब, और आपकी तालियां बजती रहना चाहिए। सूत्रधार के रूप में जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया है और मुनिवर के आशीर्वाद की प्रतीक्षा में है कि हे मुनिवर आपका आशीर्वाद हमें प्राप्त हो तो हम गुणायतन ट्रस्टी के रूप में भी गुणायतन से जुड़ने का अवसर सौभाग्य प्राप्त करना चाहते हैं। और आइए अगले गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का जिन्होंने सौभाग्य प्राप्त किया है, मैं सम्मान सहित आमंत्रित करूंगा श्रीमान शांति प्रकाश जी, श्रीमती नीरा संचित यूवीर जैन दिल्ली, जिन्होंने गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया है। जोरदार ताली बजाकर इनका सम्मान करें और इनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा हमारे कपूर चंद जी कोटा, वे आएंगे और हमारे गुणायतन ट्रस्ट से जुड़ने वाले श्रीमान शांति प्रकाश जी दिल्ली, उनका सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करेंगे। और इनके साथ मैं आमंत्रित करूंगा गुणायतन के कोषाध्यक्ष श्रीमान एन एल जैन साहब, ये दोनों शांति प्रकाश जी दिल्ली, उनका सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करेंगे, जिन्हें गुणायतन से गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का अवसर प्राप्त हुआ है।
इसी क्रम में निर्माण निधि से गुणायतन ट्रस्टी बनने का जिन्होंने अवसर सौभाग्य प्राप्त किया है, श्री वादामीलाल मगनलाल गिरीश चंद अनिता तीर्थ सहाय नौगांव बांसवाड़ा, जिन्होंने हाँ जी नौगामा बांसवाड़ा, जिन्होंने पहले निर्माण निधि के रूप में जुड़े थे, अब गुणायतन के ट्रस्टी बनने का अवसर सौभाग्य प्राप्त किया है। मैं सम्मान सहित आमंत्रित करूंगा, वे आए परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए गुरुवंदना का सौभाग्य प्राप्त करेंगे और उनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा आशित अर्चना गुणायतन ट्रस्टी कोलकाता और श्रीमान एन एल जैन साहब कोषाध्यक्ष गुणायतन, श्रीमान वादामी लाल जी नौगामा बांसवाड़ा। इसी क्रम में सूत्रधार के रूप में जिन्होंने जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया है श्रीमान गौरव, श्रीमती अंजलि आरव अपूर्व। बंधु, एक सूचना अभी अभी मुझे प्राप्त हुई है, बादामी लाल जी जो कि नौगामा बांसवाड़ा निवासी हैं, गुणायतन ट्रस्टी तो बने हैं, लेकिन आप यहाँ पर जो सहस्कूट चैत्यालय देख, देख रहे हैं उसमें एक बड़ी प्रतिमा देने का भी सौभाग्य इस परिवार को प्राप्त हुआ है। जोरदार। और मैं ये कहना चाहूँगा, ये ऑनलाइन गुणायतन ट्रस्टी बने थे, ऑनलाइन बड़ी प्रतिमा देने का अवसर प्राप्त किया है। सूत्रधार के रूप में श्रीमान गौरव, श्रीमती अंजलि आरव अपूर्व जैन राघोगढ़ गुना अगर उपस्थित हैं तो वे आए, परम पूज्य मुनिवर के श्री चरणों में नमन करते हुए गुरुवंदना का सौभाग्य प्राप्त करेंगे और, और इनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा हमारे गुणायतन के कोषाध्यक्ष श्रीमान एन एल जैन साहब। और इसी क्रम में आज दो परिवार और हैं जिन्होंने गुणायतन में गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का अवसर सौभाग्य प्राप्त हुआ है। मैं कहना चाहूँगा, लोगों को मौका मिलता है तो अपने आप सहजता से गुणायतन से जुड़ते जा रहे हैं। श्री गौरव जैन, अंजलि आरव अपूर्व राघोगढ़ गुना, इनके सम्मान के लिए श्रीमान एन एल जैन साहब। और आइए गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जिन्होंने गुणायतन से जुड़ने का अवसर सौभाग्य प्राप्त किया है, श्री रमेश कुमार जवेर चंद, श्रीमती बबीता करण जैनम जैन मुंबई। चलिए अगले ट्रस्टी के रूप में मैं आमंत्रित करूंगा श्रीमान अनुराग कुमार जी, सुभाष चंद जी, संजीव कुमार, श्रीमती रेखा जैन, आरोह जैन, भव्या जैन अहमदाबाद, जिन्होंने इस गुणायतन से गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया है। पूरे परिवार को आमंत्रित करूंगा, वे आए परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन। और इनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा गुणायतन ट्रस्टी कोलकाता निवासी अशित अर्चना वेनाडा। आइए अनुराग जी का सम्मान करने के लिए, उनके परिवार की श्राविकाओं का सम्मान करने के लिए शीघ्र आ जावे रमेश जी।
और आइए बंधु, शंका समाधान का कार्यक्रम हम और आप प्रारंभ करें। उसके पहले आप सभी के लिए सूचना है कि आगामी 1 नवंबर से 8 नवंबर तक परम पूज्य मुनिवर के युगल मुनिराज के सानिध्य में तीर्थराज स्तंभेश्वर की तलटी में सिद्धों की आराधना 48 मंडली सिद्ध चक्र महामंडल विधान के माध्यम से प्रारंभ होगी। सभी मंडल पुण्याजक, सभी इंद्रनाड़ी आने के लिए आ तो रहे, लेकिन यहाँ पर जो व्यवस्थाएं उस दौरान संचालित होंगी, भोजन व्यवस्था, त्यागी वृत्ति भोजन व्यवस्था, द्रव्य सामग्री भोजन व्यवस्था, अगर आप किसी कारण से नहीं आ पाए हैं और आपके इस आयोजन से जुड़ने के भाव हैं तो paraschannel, Jinwani channel, Pramanik एक में जो नंबर चल रहे हैं उन नंबरों में संपर्क करके आप एक दिन की भोजन व्यवस्था जो सामान्य इंद्रनाड़ी मंडल पुण्याजकों की है 1,11,000 रुपये की राशि है। एक दिन की द्रव्य सामग्री की व्यवस्था के लिए 1,11,000 रुपये की राशि है और जो त्यागी व्रती भोजन व्यवस्था है उसके लिए राशि निश्चित की गई है मात्र 51,000 रुपये की। आप इन योजनाओं में सम्मिलित होकर घर बैठे साथी से पुण्य का संचय कर सकते हैं। आइए चलते हैं इन्हीं सभी सूचनाओं के साथ परम पूज्य मुनिवर के श्री चरणों में नमन करते हुए उनके आशीर्वाद से हम और आप टीवी चैनल का विश्वविख्यात बहुचर्चित कार्यक्रम जिसने जैन दर्शन के मम-, जैन दर्शन के मर्म को जन जन तक पहुंचाते हुए लोगों के जीवन शैली को बदल दिया है, ऐसे शंका समाधान के कार्यक्रम को हम और आप प्रारंभ करेंगे। और मैं आमंत्रित करूंगा डॉक्टर विवेक जी जैन उदयपुर, उसके बाद तैयार रहेंगे सोमेश जैन कोटा, जिनके नाम लिए जाएं पहले से यहाँ पर उपस्थित हो जाएं। हाँ जी, डॉक्टर विवेक जी उदयपुर, सोमेश जैन कोटा, श्रेयांश श्रुति ग्वालियर, भैया अपना नाम बता देना।
सोमेश।
सोमेश जैन कोटा।
इसके बाद तैयार रहेंगे श्रेयांश श्रुति ग्वालियर।
नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु। मेरी शंका है कि एक गृहस्थ अगर अपनी गृहस्थ अवस्था त्याग कर हमेशा के लिए आपकी शरणों में आना चाहिए तो उसको अपने परिवार, अपने माता-पिता, अपने बच्चों के प्रति क्या कर्तव्य है, वो अचानक छोड़ के आ सकता है या उनकी कुछ कर्तव्य निभा कर आना चाहिए?
देखिए, अगर गृहस्थ को अपनी गृहस्थी छोड़कर गुरु शरण में आना है तो पहले अपने व्यवहार से पूरे घर परिवार को संतुष्ट करना चाहिए, अपनी जिम्मेदारियां पूरी करनी चाहिए, उनसे अनुमति लेनी चाहिए। भाग करके आना ठीक नहीं है, जाग करके आना ठीक है। जो जाग कर आता है उसका त्याग चमकता है, और जो भाग करके आता है उसका त्याग धूमिल होता है। तो अंदर से जागो फिर त्यागो।
नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु।
और आइए मैं सम्मान सहित आमंत्रित करूंगा जिन्होंने गुणायतन का अवलोकन करते हुए परम पूज्य मुनिवर से निवेदन किया और गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त किया, हमारे बीच में आ चुके हैं श्रीमान रमेश कुमार जी जवेर चंद्र, श्रीमती बबीता करण जैनम जैन मुंबई। वे आएंगे परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए गुरु वंदना का सौभाग्य प्राप्त करेंगे और उनके सम्मान के लिए मैं आमंत्रित करूंगा हमारे गुणायतन ट्रस्ट परिवार के कोषाध्यक्ष श्रीमान एन एल जैन साहब और श्रीमान पुष्पेन जी शिरोमणि संरक्षक वांदा भोपाल। और आइए अगले प्रश्न के तैयार रहेंगे श्रेयांश श्रुति ग्वालियर। मैं आपसे कहना चाहूँगा जैसे ही आपका नाम लिया जाए आप अपने स्थान में खड़े हो जाएंगे। श्रेयांश श्रुति ग्वालियर, उसके बाद तैयार रहेंगे अमूल साहे गुड़गांव हरियाणा जी। दोनों नहीं है, चलिए आशीष पटवारी विजोलिया जी, और उसके बाद तैयार रहेंगे सत्येंद्र चमलेश्वर जी भीलवाड़ा।
नमोस्तु गुरुवर। गुरुदेव, मेरी शंका यह है कि हमें देवशास्त्र गुरु की भक्ति वैसे तो निस्वार्थ ही करनी चाहिए, लेकिन देवशास्त्र गुरु की भक्ति हमें निस्वार्थ ही करनी चाहिए, लेकिन फिर भी अगर देवशास्त्र गुरु की भक्ति स्वार्थ में भी की जाए तो उसका कोई पुण्य मिलेगा या उसमें हमें दोष लगेगा? शंका।
देखो, एक ही बात है, भक्ति करो, निस्वार्थ करो तो सबसे उत्तम। निस्वार्थ करने वाले, निस्वार्थ भक्ति वालों का पुण्य गाढ़ा होता है, और जो लोग स्वार्थ सहित भक्ति करते हैं उनका पुण्य थोड़ा पतला हो जाता, पाप तो नहीं रखता। तो हमारा जो उद्देश्य है, हमें उस उद्देश्य को ध्यान में रखकर चलना चाहिए। सदैव एक बात का स्मरण रखें, पेड़ के नीचे जाकर छाया मांगने की बात क्या है? हम जब पेड़ के नीचे आए तो छाया अपने आप बरसेगी। पर जो नादान किस्म के लोग होते हैं उनका मन नहीं मानता, वो पेड़ के नीचे आकर के भी छाया ही मांगते हैं। जब समय आएगा वो भी सुधरेंगे।
सत्येंद्र जैन चमलेश्वर जी भीलवाड़ा, उसके बाद तैयार रहेंगे अमूल सहाय गुड़गांव हरियाणा।
नमोस्तु गुरुवर। मैं अतिशय क्षेत्र चमलेश्वर जी से लगभग बहत्तर गांव लगते हैं महाराज जी। सभी की ओर से आपको नमोस्तु करते हुए प्रार्थना कर रहा हूँ सभी की ओर से कि आपके श्री चरण चमलेश्वर जी में पड़े तो हम सबका अहोभाग्य होगा।
महाराज जी, मेरी शंका ये है, हम यात्रा करने जाते हैं, जहाँ तक हम पारसनाथ भगवान की टोंक तक पहुँचते हैं तो हमारे अंदर ललक रहती है कि अब वो टोंक आएगी, अब अगली टोंक आएगी, लेकिन पारसनाथ की टोंक पे पहुँचने के बाद ऐसे लगता कि सब कुछ यहाँ मिल गया। और जैसे नीचे उतरते हैं तो नहीं चाहते हुए आज का, आज जो जितनी ताकत है लोगों के अंदर, नहीं चाहते हुए भी महाराज जी ऐसे आता कि बाइक से नीचे चले जाएं या डोली कर लें। तो महाराज जी बाइक से आने में पुण्य क्षय होगा या लगे, भावना पूरी है महाराज जी, तो हमें समाधान करें महाराज जी कि बाइक से जो आते हैं तो उनको पुण्य लगेगा या नहीं। गुरुदेव
भैया बाइक से आ रहे हो, बाइक वाला देख के गाड़ी चला रहा है, रास्ते में जीव जंतुओं को रौंद रहा है, उसका पाप क्या के बाइक वाले को लगेगा कि जो उस पर सवार होकर आ रहा है, जिसके निमित्त से बाइक चल रही है उसको होगा? किसको होगा बोलो भाई?
बैठने, बैठने वाले को होगा महाराज जी।
तब आप लोग तय कर लो कि हमें क्या करना है। समझ गए? चलिए देखो, अपना उत्साह भंग नहीं करना चाहिए।
नमस्ते।
सब संकल्प के परिणाम से होता है। यदि हमारा संकल्प प्रबल हो तो अपने आप पाँवों में बल मिलता है। अब संकल्प शिथिल हो जाए तो फिर तो सब दिखता ही है और लोग सवार हो जाते हैं। हम देखते हैं जब परिक्रमा में जाते हैं ना, तो जंगल में सबके पाँवों में बल होता है, पर वो सात किलोमीटर मधुपुर से लेकर के निमिया घाट तक का रास्ता में जब गाड़ियाँ दिखती है ना, सब पंचर हो जाते हैं, सबके संकल्प शिथिल हो जाते हैं। उसमें वे ही लोग पैदल चल पाते हैं जो ठान के जाते हैं कि हमको पैदल ही परिक्रमा करना है, नहीं तो बाकी सबकी परिक्रमा लंगड़ी हो जाती। समझ गए? तो अपनी बंदना ठीक करो, लंगड़ी मत करना। चलो
अमूल सहाय गुड़गांव हरियाणा। उसके बाद तैयार रहेंगे गुणायतन ट्रस्टी परिवार के भारतीय जैन अहमदाबाद।
महाराज जी के चरणों में कोटि कोटि नमन। महाराज जी, जैन धर्म के अनुसार वास्तुशास्त्र का क्या महत्व है? अगर महत्व है तो क्या किसी घर या दुकान को किसी प-, वास्तु मेथड से हम उसको ठीक कर सकते हैं? और दूसरी चीज़ है कि काफ़ी वास्तु एक्सपर्ट कहते हैं कि आप इसकी दिशा बदलो या रंग कलर बदलो तो ये ठीक करेगा, तो क्या ऐसा कुछ होता भी है? तो ये एक मेरा एक क्वेश्चन ये है। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि अगर कोई इंसान डिप्रेशन से पीड़ित है, रात को सोने से पहले या कोई भी चीज़ की शुरुआत करने से पहले नेगेटिव थॉट्स आते हैं, तो इस चीज़ को कैसे वो दूर कर सकता है?
देखो, वास्तु के संदर्भ में मैंने अनेक बार अपना मार्गदर्शन दिया है, पर चूंकि ये सवाल ऐसा है कि प्रायः उठता रहता है, इसलिए बीच-बीच में मुझे इसका उत्तर दोहराना भी पड़ता है।
मार्गदर्शन।
देखिए, वास्तु कुछ नहीं है ये कहना ठीक नहीं है, पर वास्तु ही सब कुछ है ये मानना भी ठीक नहीं। वास्तु को मानिए, पर वास्तु का हवा अपने दिमाग पर मत होने दीजिए। समझ गए? एक बात सदैव ध्यान रखिए कि हमारे जीवन की व्यवस्था द्रव्य क्षेत्र काल भाव के अनुसार चलती है। वास्तु की शुद्धि आपने की तो वह केवल क्षेत्र की शुद्धि है। क्षेत्र की शुद्धि के साथ द्रव्य काल भाव भी तो जुड़ता है। अगर आप खूब अच्छे से वास्तु के अनुरूप अपना निर्माण कर लिए, लेकिन आपके कर्म की परिणति अच्छी नहीं है तो वास्तु क्या करेगा? समझ गए? उसी घर में लोग फले फूले तब वास्तु का दोष नहीं था, और कोई व्यक्ति कोई चूक कर गया, थोड़ा नुकसान होने लगा, डाउनफॉल हो गया, तो वास्तु का दोष आने लगा। समझ गए? ऐसा एकांत नहीं है। तो केवल वास्तु वास्तु की रट लगाने की जगह वास्तविकता को पहचानो, समझे? और वास्तु के संदर्भ में एक सलाह मैं देना चाहूँगा कि किसी भी व्यक्ति से वास्तु के विषय में सलाह तभी मांगना जब पूरा मिटा के बनाने की मानसिकता हो। और आजकल कुछ छुटभैये वास्तुविद आ गए हैं जिनको पलवग्राही पांडित्य है, दो चार किताबें पढ़ी और वास्तु कंसल्टेंट बन गए, और वो अपनी राय आप लोगों को दे देते हैं। जो लोग परेशान होते हैं वो उनको वो सब बातें अच्छी लगती है और लोग उसका फिर अनुकरण करने लगते हैं, फिर भी होता वही है जो होना होता है। मैं एक परिवार को जानता हूँ, दस साल बाद उनकी फैक्ट्री में गया तो देखा बहुत तोड़ फोड़ मचा। हमने पूछा क्या बात है? बोले महाराज सब वास्तु के कारण किया। ठीक है, अब वास्तु के कारण जो जिसने बताया सारा रिनोवेशन कर लिया, लेकिन हालत बद से बदतर हुई और सारी फैक्ट्रियां बिक गई। मैंने उस समय उनको टिप्पणी की थी कि भैया तू वास्तु देख चाहे और कुछ, जो ओवर एस्टिमेट काम करेगा वो मरेगा। तुमने ओवर एस्टिमेट काम किए, चादर से बाहर पैर निकाली, इसमें वास्तु क्या करेगा? सात सौ करोड़ की बैंक की देनदारी, बैंक के ब्याज में ही मर गया। अब वहां वास्तु देख रहे हो, हवस चढ़ गई, इधर एमओयू इधर एमओयू, इससे लेना इससे लेना, एक साथ हजारों करोड़ का स्वामी बनने की भावना बन गई। वहां वास्तु क्या करेगा? समझ गए? तो वास्तु एक छोटा सा रोल रखता है। एक ही लाइन में मैंने समीक्षा की थी, वास्तु कुछ नहीं है ये कहना ठीक नहीं, और वास्तु ही सब कुछ है ये मानना भी ठीक नहीं। तो वास्तु को जितना है उतना ही मानो, पर वास्तु से बड़ी वास्तविकता है।
नमस्ते महाराज, नमस्ते।
गुणायतन ट्रस्टी भारती जैन अहमदाबाद, उसके बाद तैयार रहेंगे राजकुमार जी वापना जोधपुर।
हेलो, नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी, नमोस्तु महाराज जी। हम अहमदाबाद गुजरात से हैं। वहाँ निर्णय नगर मंदिर है मतलब, लेकिन वहाँ क्या चालीस साल पुराना मंदिर है। तो अभी क्या हम लोगों ने नवनिर्माण करने के लिए मंदिर को गिरा के फिर से बनाने की कोशिश मतलब वो की, तो फिर उसमें क्या है अन्य कास्ट हैं साइड में दोनों, तो वहाँ मतलब बहुत ज़्यादा मतलब वो लोग अड़चन कर रहे हैं। तो चार दो साल से तो काम कोरोना के वजह से बंद था, तीन साल से पेंडिंग पड़ा है, काम बन नहीं पा रहा है। तो जैसे हमारे गृहस्थ जीवन में कोई काम नहीं बनते तो हम कहते हैं हमारे ऐसे कर्म होंगे जो हमने, तो मंदिर के तो कोई कर्म नहीं है, तो हमारे समाज के ऐसे कौन से मतलब कर्म हैं जो मंदिर में वो आ रहा है, मतलब सब कुछ कर लिया हम लोगों ने,
देखिए, एक उक्ति है, श्रेयांसी बहु विघ्नानि। अच्छे कार्यों में विघ्न बाधाएं आती है। मंदिर के निर्माण में आगत इस विघ्न को विघ्न न मानिए, अपने धैर्य और श्रद्धा की परीक्षा मानिए। लगे रहिए, कुछ पेच फंसा है निकलेगा, भावना भाइये। और ये सोचिए आज नहीं कल होगा। बहुत जगह ऐसा होता है। कुछ ऐसे विघ्न संतोषी लोग होते हैं जिनको ये सब चीज़ें पसंद नहीं होती, वो कानूनी पेचीदगियों का फ़ायदा उठाते हैं और धार्मिक कार्यों में भी व्यवधान करते हैं। ये विघ्न है, आप सबके सामूहिक अंतराय का कारण है। पर मैं आपसे इतना ही कहूँगा, मंदिर के निर्माण को भले कोई कानूनी जटिलता से रोक दे, पर आपकी श्रद्धा को कोई नहीं रोक सकता, उसे बनाए रखिए। और पूरे अपने समाज के लोगों से कहिए कि वे इसी तरह से जुड़े रहे, उत्साह वर्धन करते रहे। दर्शन पूजन तो हो ही रहा है, जब वक्त आएगा तो मंदिर भी भव्य बन जाएगा।
सब, सब कुछ बन जाएगा।
श्रीमान राजकुमार जी वापना जोधपुर, उसके बाद तैयार रहेंगे सुरेश जी मुंबई।
नमोस्तु महाराज जी। मेरा प्रश्न ये है कि घर से बाहर जाते समय परमेष्टि शरणम पवजामी या इच्छा कारणम संधि सह भगवान बोलना चाहिए, कृपया शंका समाधान।
जरूर बोलना चाहिए।
दोनों में।
दोनों में अगर दोनों बोल दे तो सबसे अच्छा है, एक बोले तो परमेष्टि शरण। बहुत सुंदर।
सुरेश जी मुंबई, उसके बाद तैयार रहेंगे शुद्धात्म जैन कोटा।
नहीं है सुरेश जी, है
सुरेश जी मुंबई।
नहीं है।
विश्व जैन संगठन दिल्ली से जो भी ग्रुप आया है एक साथ खड़े हो जाएंगे। श्रीमान प्रदीप जी क्वेश्चन करेंगे और सभी खड़े हो जाएं एक साथ।
अपना नाम, अपना नाम बोल देना।
शुद्धात्म जैन।
हम्म।
नमोस्तु महाराज जी। महाराज जी, मेरा प्रश्न ये है कि किसी भी कार्य को करने के लिए उसमें क्रिया और अभिप्राय का क्या रोल है? किसकी ज़्यादा इम्पोर्टेंस है दोनों में से, क्रिया या अभिप्राय?
किसी माँ को अपने बच्चे को दूध पिलाते देखा है?
जी बिल्कुल।
कई बार देखा होगा, माँ बच्चे को दूध पिलाती है, बच्चा उसको बार-बार उगल देता है, नहीं पीना चाहता है। तो माँ क्या करती है, मुंह में दूध लगाती है और नाक दबा देती है। नाक दबाती है, तुम्हारी भी दवाई होगी पर तुम्हें याद नहीं, पर दबाते हुए देखा है। अब माँ की क्रिया कैसी है, किसी की नाक दबाना अच्छी बात है,
नहीं, नहीं है,
पर, पर उसका अभिप्राय क्या है,
अभिप्राय अच्छा है।
समझ में आ गया?
जी
बस क्रिया और अभिप्राय के विषय में समझना है तो उदाहरण सामने रखना, ज़्यादा बोलने की जरूरत मुझे नहीं लगती।
जी जी
क्रिया से महत्वपूर्ण हमारा दृष्टिकोण, हम क्या कर रहे हैं ये महत्वपूर्ण नहीं, हमारा उद्देश्य क्या है ये महत्वपूर्ण। समझ गए? उद्देश्य, मां उसे दूध पिलाना चाह रही है ताकि बच्चे को पोषण मिलता रहे, इसलिए मां ऐसा कर रही। अब वो पोषण नहीं मिल पाए, उपाय क्या है? बच्चे को किसी न किसी तरीके से तो पिलाना ही है ना। तो किसी के हित की इच्छा से यदि हम कहीं कठोर होते हैं तो उस कठोरता में भी माधुर्य ये समझना चाहिए। समझ गए?
जी जी नमोस्तु महाराज।
चलिए।
विश्व जैन संगठन के सभी यात्री दिल्ली से और उनकी ओर से प्रश्न करेंगे श्रीमान प्रदीप जी जैन और अगले प्रश्न के तैयार रहेंगे श्री डॉक्टर विवेक जी उदयपुर। विश्व जैन संगठन के सभी साथी यात्री सभी एक साथ खड़े हो जावें, नमोस्तु करेंगे और उनकी ओर से प्रश्न करेंगे प्रदीप जी।
नमोस्तु मुनिराज। नमोस्तु महाराज। आपके चरणों में बारंबार वंदन करता हूँ।
बोलिए।
अच्छा, अरे सर, मुनि सर, मैं विश्व जैन संगठन से आया हूँ। उसी संगठन की ओर से आपके चरणों में बारंबार वंदन करता हूँ। हमारा संगठन जो विश्व जैन संगठन है, सम्मेद शिखर के लिए जो गजट पारित हुआ है, उसके लिए जो आंदोलन चला रहा है, उसके लिए आपके आशीर्वाद की हमें बहुत आवश्यकता है। आपका आशीर्वाद हमें मिलेगा तो अभी हम सफल हो पाएंगे, हमारी ऐसी भावना है। क्योंकि संतों के आशीर्वाद के बिना शायद कोई भी कार्य हमारा सफल नहीं हो सकता। हमारी समाज उसके बिना अधूरी है और उसको करना हमारे लिए बड़ा ज़रूरी है, क्योंकि सम्मेद शिखर अगर पे अगर पर्यटक स्थल बन जाएगा, बाहर से दुकानें लग जाएंगी वैसी, तो पर्यटक नहीं रह पाएगा। तो इसके लिए हमें आशीर्वाद चाहिए आप।
देखिए, विश्व जैन संगठन एक अच्छा कार्य कर रहा है और बड़ी प्रसन्नता है कि इस विषय में समाज को जागरूक करने के लिए प्रयासरत है। पर मेरा आप सबसे ये कहना है कि कोई भी कार्य करे तो पहले उसकी ठोस कार्य योजना बनाए। जब हम लोग कोई बृहद कार्य योजना बनाकर काम करते हैं तो उसका सही अंजाम निकलता है। आजकल लोग सोशल मीडिया का प्रयोग करके कोई भी कार्य है फटाफट फटाफट आगे बढ़ाने की प्रवृत्ति में लग जाते हैं, तो उससे कई बार वांछित परिणाम नहीं मिल पाता। अभी की जो स्थिति है, मुझे नहीं दिखता कि किसी आंदोलन से इस तरह के कार्यों में सफलता मिलेगी। मैंने पहले भी इस विषय में बात की। बातचीत से इस काम का हल निकल सकता है। हम लोगों ने किसान आंदोलन को देखा। किसान आंदोलन के आगे सरकार झुकी नहीं, झुकी भी तो नहीं के बराबर, कुछ हल नहीं निकला। हम हजारों लाखों लोगों एक आध बार इकट्ठे भी हो जाए तो इससे कुछ नहीं होगा। मैं आपको हतोत्साहित नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरा कहना है कि शक्ति का प्रदर्शन करने की जगह युक्ति से काम लेना चाहिए। जहाँ काम युक्ति से हो जाए वहाँ शक्ति की क्या जरूरत। सरकार के साथ अपना संवाद बनाकर उनसे बातचीत करनी चाहिए। और मुझे जो संकेत अभी बीच के दिनों में मिले हैं, हालांकि पुष्ट खबर पूरी तरह नहीं है, लेकिन जितने मिले हैं उनसे एक खबर आई है कि इसमें एक सकारात्मक परिणाम सामने आया है, आश्वासन मिले। हालांकि जब तक वह पूरी तरह से औपचारिक तौर पर घोषित न हो, हमें उसे स्वीकार नहीं करना चाहिए, पर इसे बहुत व्यापक तरीके से देखना चाहिए। साथ ही इको सेंसिटिव जोन के रूप में जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंतर्गत रखा गया, और जिसको लेकर के पर्यटन स्थल आदि की बातें आ रही है, मैंने उस गजट नोटिफिकेशन को भी पढ़ा है। इसके भी दोनों पहलू हैं। सबसे पहले समाज के सभी वर्ग को बैठकर इसके हानि और लाभ पर विचार करना चाहिए, विशेषज्ञों से राय लेनी चाहिए, एक ठोस कार्य योजना बनाकर एक स्वर में बात करनी चाहिए। जब हम एक स्वर में बात करेंगे तो परिणाम आएगा। अगर हमारी ही आवाज़ बटी रहेगी तो हम बढ़ जाएंगे, मुट्ठी भर तो हम लोग हैं। हम लोग संलेखना संथारा के टाइम में समाज की एकता का एक अच्छा परिचय दिए, उसका परिणाम भी एक अच्छा आया। इसी दिशा में हमें सम्मेद शिखर, वो तो हमारी आन बान शान है, इसकी सुरक्षा के लिए तो प्राण अर्पित करने की भी नौबत आए तो हमें तत्पर रहना चाहिए, उसमें सोचना नहीं चाहिए। लेकिन पहले सही कार्य योजना बनाएं, ठोस दिशा में हम पहल करें तो परिणाम अच्छा आएगा। आपने मंच से सीधा-सीधा सवाल उठाया है, मुझसे अलग से चर्चा करके उठाते तो शायद ज़्यादा अच्छा होता, इसलिए मैं अभी इस बात को इस मंच पे ज़्यादा न बढ़ाकर आपसे यही कहना चाहूँगा कि इस पर मंथन होने दीजिए। दो दिन पहले ही हमारे समाज के ही कुछ एक वरिष्ठ सदस्य के माध्यम से हमारे पास समाचार आया, वो मंत्रालय स्तर पर बातचीत कर रहे हैं, बहुत दिन से चल रही है वार्ता। मैंने भी कुछ लोगों को उसमें प्रेरित किया और उस दिशा में आगे बढ़े, आश्वासन मिला है। ये आश्वासन क्रियान्वित हो और एक बार उस गजट नोटिफिकेशन की सही समीक्षा हो, ताकि हम, हमारा एक ही लक्ष्य है, हमारे तीर्थ का संरक्षण। तो जिस भांति हमारा तीर्थ संरक्षित हो, हमें वो कार्य करना चाहिए।
डॉक्टर विवेक जी उदयपुर, उसके बाद तैयार
आपकी और जो बात हो मुझसे अलग से बात कर लेना। मैं विश्व जैन संगठन के अभियान को रोकने की बात नहीं कर रहा हूँ, पर मैं चाहता हूँ कि किसी भी तरीके का जब हम बृहद अभियान चलाते हैं तो समाज में एक संवाद होना चाहिए, एक राय बननी चाहिए, फिर हम लोग कोई काम करेंगे तो सब लगेंगे। समझ गए ना? चलिए, बहुत बढ़िया।
डॉक्टर विवेक जी उदयपुर, उसके बाद तैयार रहेंगे गुणायतन ट्रस्टी संतोष जी विलेरा सागर।
नमोस्तु महाराज जी, मेरे और मेरे परिवार की तरफ से त्रिबार नमोस्तु। मेरा प्रश्न यह है कि ज- हमें जानने देखने से ही सम्यक दर्शन की प्राप्ति होती है, तो इस बात का आशय क्या है महाराज जी? ये चीज़ समझ में नहीं आती।
किसने कहा कि जानने देखने से सम्यक दर्शन की प्राप्ति होती? कहाँ पढ़ लिया?
बहुत बार प्रवचनों में सुना है।
हाँ, तो प्रवचनों में सुना है तो शायद अधूरी बात सुनी होगी, समझ गए। बीत राग सम्यक दृष्टि केवल जानना देखता है, पर जानने देखने से सम्यक दर्शन नहीं होता, आत्मा को जानने से सम्यक दर्शन होता।
हाँ, मतलब
क्या बोला?
आत्मा को जानने देखने से।
तो अपने आप को जानो ना, पहचानो मैं कौन हूं। सम्यक दर्शन का मतलब क्या? अपने आप की पहचान। तो जब तक अपने आप को पहचानोगे नहीं तो सम्यक दर्शन कैसे होगा? हम अपने आप को भूल बैठे हैं, इसलिए जिस दिन अपने आप को जानेंगे, अपने आप को जाने लेना ही सम्यक दर्शन है। चलिए,
श्रीमान संतोष जी बलहरा ट्रस्टी गुणायतन सागर, उसके बाद आर ओ जी जैन गुना ट्रस्टी गुणायतन, are we Jain Guna.
आरबी है नहीं, संतोष जी हैं?
श्रीमान सुरेंद्र कुमार जी जैन कुचामन सिटी, जिनका सुपुत्र टीवी पर कार्यक्रम देखता है और गुणायतन को देखता है, उसके भाव हुए हैं, एक गुल्लक लेके आया है, अपने परिवार की ओर से गुणायतन में देने का यह अवसर प्राप्त करें। जोरदार ताली बजाकर इनका सम्मान करें। आगे आ जावें।
वहीं, वहीं सवाल वहीं से कर लेना।
सुरेंद्र कुमार जी वहीं से प्रश्न करेंगे, उसके बाद तैयार रहेंगी श्रीमती ज्योति पहाड़ी।
नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव। ये गुल्लक बच्चों ने इकट्ठा किया था, इसने भी, पर हमारी इच्छा ये थी कि जब साक्षात दर्शन होंगे गुरुदेव के तभी वो मंदिर में हम या गुरुदेव के चरणों में चढ़ाएँगे। और महाराज जी, मेरी शंका एक थी कि एक बात कही जाती है कि बच्चों को पहली बार अभिषेक जब करना है तो कुछ आठ साल, आठ साल की एज में करना चाहिए। तो उसमें शंका ये थी कि आठवां साल लगते ही कर सकता है बच्चा अभिषेक प्रथम, या आठ साल कंप्लीट होने के बाद?
आठ साल पूर्ण होने के बाद।
हाँ, और दूसरा इसका कुछ लॉजिक है आठ साल का, क्योंकि बच्चा तो आठ साल के बाद में।
हाँ, आठ साल होने पर ही वह सम्यक दर्शन की योग्यता पा सकता है। आठ साल का होने में ही वो आठ कर्म को काटने की सामर्थ्य पा सकता है, इसलिए उसको आठ साल में देते हैं।
नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव, नमोस्तु गुरुदेव।
श्रीमती ज्योति जैन पहाड़ी और इसके बाद तैयार रहेंगे नवीचंद सोनाली जैन करेली।
नमोस्तु महाराज जी। महाराज जी, हम लोग अनुभव केंद्र गए, वहाँ हम लोग ने अनुभव केंद्र का अनुभव किया। हम लोग ये नहीं समझ पाए कि महाराज जी ने इतना बड़ा कार्य ये अनुभव केंद्र में कैसे किया। और वहाँ पर जो भी कार्य हो रहा है, जब वो बनेगा, पूरा तैयार होगा, उसके बाद तो देखते ही बनता। अभी देखने से हम लोग अनुभव करते हैं तो समझ में ही नहीं आता है। हम लोग बार-बार उसी का चिंतन करते हैं कि अनुभव केंद्र में क्या होने वाला है अब। नमस्ते महाराज जी, हमारा प्रश्न है, कसम, कदम और कलम को हम अपने जीवन में किस तरह चलाएँ?
कसम, कदम और कलम को अपने जीवन में किस तरह उपयोग करें? कसम कभी खंडित न होने दें, कदम कभी लड़खड़ाने न दें और कलम को कभी बहकने न दें।
कसम खंडित हो जाए तो कसम का कोई अर्थ नहीं, कदम लड़खड़ा जाए तो खतरे से खाली नहीं, और कलम बहक जाए तो विनाश को आमंत्रण है। इसलिए इन तीनों पर ध्यान रखकर चले, हमारा जीवन सुखी संपन्न होगा।
महाराज जी अनुभव केंद्र का क्या?
हाँ हाँ,
श्रीमान
अनुभव केंद्र।
ओम। देखिए अनुभव केंद्र कैसे बना दिया, मैं तो एक पंक्ति में बोलूँगा आप लोगों के पुण्य से, समझ गए। इसीलिए तो इसका नाम अनुभव केंद्र किया है, जिसका यहाँ आकर लोगों को जीवन की एक नई अनुभूति हो। मैं तो एक ही बात कहता हूँ, जब अभी केवल ढांचा देखकर आपका अनुभव बदलता है, तो जब उसकी पूरे स्वरूप को आप देखोगे, जीवन में एक नया अनुभव होगा। मेरी एक ही कोशिश है कि बच्चे बच्चे के हृदय में एक नई अनुभूति प्रकट हो, जिससे वो अपने जीवन में एक बड़ा रूपांतरण घटित कर सके। एक ट्रांसफॉर्मेशन होना चाहिए, बदलाव, व्यापक बदलाव। और मुझे पूर्ण विश्वास है कि वह जरूर होगा और हम उसमें सफल होंगे।
नमोस्तु महाराज।
श्रीमान नवीन चंद जी सोनाली जैन करेली, उसके बाद तैयार रहेंगे कोषाध्यक्ष गुणायतन श्रीमान एन एल जैन साहब जयपुर।
महाराज श्री के चरणों में नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री, मेरा प्रश्न ये है कि धर्म के जो चार स्तंभ बताए गए हैं वे कौन-कौन से हैं?
धर्म के चार स्तंभ अगर मुझसे पूछो तो आप श्रावकों को केंद्र में रखकर मैं चार स्तंभ बता रहा हूँ। दान, पूजा, शील, उपवास, यही तुम्हारे स्तंभ। इनको बनाए रखो, इस पाए को मजबूत रखो, धर्म सुदृढ़ रहे। चले
श्रीमान एन एल साहब अपने प्रश्न को यह रखें, उसके पूर्व मैं आमंत्रित करूंगा हमारे गुणायतन ट्रस्ट परिवार से गुणायतन ट्रस्टी के रूप में जुड़ने का जिन्होंने सौभाग्य प्राप्त किया, पूरे परिवार उपस्थित हैं श्रीमान रमेश कुमारी, जवेर चंदी, श्रीमती बबीता, करण जैनम जैन मुंबई। मैं सम्मान से आमंत्रित करूंगा, वे आए परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए गुरुवंदना का सौभाग्य प्राप्त करेंगे। और श्रीमान एन एन जैन साहब हमारे सम्मानी गुणायतन ट्रस्टी मुंबई निवासी रमेश चंद जी का प्रतीक चिन्ह देकर सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करेंगे। और मैं चाहूँगा आपकी तालियां जोरदार अनुमोदना के लिए बजनी चाहिए। और श्रीमान एन एन साहब सम्मान का कार्यक्रम संपन्न करें। तालियां थोड़ा कम बजी थी, अच्छे से बजे तो अच्छा लगेगा। और आइए अगले प्रश्न के रूप में श्रीमान एन एल जैन साहब कोषाध्यक्ष गुणायतन जयपुर, उसके बाद तैयार रहेंगी प्रियांशी जैन शिवपुरी।
यहीं से कर लो।
दोनों गुरुओं को सादर नमन, वंदन। महाराज श्री, अमेरिका में एक डॉक्टर्स की कॉन्फ्रेंस हो रही थी, उसमें एक डॉक्टर ने अपना प्रतिवेदन दिया और उस प्रतिवेदन में उसने कहा कि मुझे, मेरा और मैं, तीनों शब्द का जो कोई आदमी प्रयोग करता है तो उसको हार्ट अटैक के चांसेस ज़्यादा हैं। जब उससे पूछा गया कि भाई आप कैसे कर रहे हो, तो बोले मेरा ये एक अनुभव है और मैं अनुभव के आधार पे ऐसा कह रहा हूँ कि ये ऐसा होता है। उसने बाद में ये बोला कि आपने अनुभव कैसे लिया? उन्होंने बोला कि जब आदमी आत्मकेंद्रित हो जाता है तो फिर ये ऐसा होता है। अरे जी क्या ये सही है?
डॉक्टर ने आज बोला, बहुत बहुत धन्यवाद दीजिए उस डॉक्टर को कि वो हमारी बात को खोल रहा है। आपने जो बोला कि मुझे, मेरा और मैं की विचारधारा में जीने वाले लोगों को हार्ट अटैक ज़्यादा होता है और बिल्कुल आत्मकेंद्रित होने के कारण हार्ट अटैक होता है, ये आज बोला जा रहा है, मुझे नहीं मालूम ये प्रतिवेदन या कोई शोध पत्र है किस आधार पर कहाँ प्रकाशित है। यदि है तो इसे प्रचारित करना चाहिए, क्योंकि ये तो हमारी संस्कृति का मूल तत्व है। हमारी आत्मा के पतन का मूल कारण अहंकार और ममकार है। मुझे, मेरा, मैं, यही तो अहंकार और ममकार है जो मोह की परिणति है। ए अंदर होता है, आसक्ति बढ़ती है और आसक्ति मूर्छा को उत्पन्न करती है, उससे हमारे हार्ट बीट में अंतर होता है। आप देखिए दुनिया में कुछ भी हो जाए आपको कुछ फर्क नहीं पड़ता, लेकिन जहां आपका मेरा जुड़ता आपकी हार्ट बीट बढ़ती कि नहीं बढ़ती? तो जिससे हमारा लगाव होता है, जुड़ाव होता है, जिसमें हमारे स्वामित्व की भावना होती है, वो इधर से उधर हो जाए, एक तिनका भी इधर से उधर होता है, तकलीफ होती। इसलिए हमारे शास्त्र कहते हैं, जो मूर्छा को जीत ले, जो ममत्व को जीत ले, वो हर पल आनंदमय रहता है। तो अपने जीवन को आनंदमय बनाए। निश्चित उन्होंने जो कुछ कहा है अपने अनुभव से कहा है। मैं तो कहता हूँ इस अनुभव की प्रामाणिकता और बढ़ जाएगी यदि इसे हम तथ्यात्मक अध्ययन के साथ प्रस्तुत करें। निश्चित ये होगा अगर कुछ ऐसे, ऐसे व्यक्ति की ईईजी और एमईजी कराई जाए, उसको देखा जाए, उसके माइंड का स्टेट चेक किया जाए, देखा जाए, तो मुझे लगता है कि ज़रूर ये कुछ ऐसा होगा कि जब हमारे भीतर इस तरह की भावनाएं होती है तो हमारे शरीर के अंतःस्रावी ग्रंथियों में कुछ परिवर्तन होता है और उस समय हमारे हृदय की धड़कन में भी बदलाव आता होगा।
और यदि ये अध्ययन वैज्ञानिक तरीके से किया जाए तो मुझे लगता है जरूर कोई चौंकाने वाले परिणाम आएंगे।
प्रियांशी जैन शिवपुरी, उसके बाद तैयार रहेंगी पृथ्वीस्थली रामटेक चंद्रगिरी से ब्रह्मचारिणी स्वाति और ब्रह्मचारिणी अंजलि दीदी।
दोनों महाराज जी के चरणों में मेरा कोटि कोटि बार बार वंदन एवं मेरी परिवार की तरफ से बार बार वंदन, बार बार वंदन। महाराज जी, अगर किसी जीव की मृत्यु हो जाती है और वह देव गति को प्राप्त होता है तो क्या वह अपने घर कभी वापस आते हैं?
वो आए या ना आए, घर वाले तो बुलाते ही रहते हैं, घर वालों के दिमाग में बैठा रहता है। सो हो सकता है घटनाएं सुनने में आती है कि वो आ जाए, लेकिन मैं तो एक ही बात जानता हूँ, आज शास्त्र कहते हैं वैमानिक देव आज लौट के नहीं आते, भवनवासी व्यंतर आदि देव भले आ जाए। चलिए, हाँ
बहन स्वाति अंजलि रामटेक चंद्रगिरी पृथ्वीस्थली, उसके बाद तैयार रहेंगी आशित अर्चना वेनाडा गुणायतन ट्रस्टी कोलकाता।
महाराज श्री के चरणों में मेरा बारंबार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री ऐसा कहते हैं, डांट के बिना शिष्य और शिष्य का संबंध क्या। पर देखा जाता है कि यदि बच्चों को ना डांटा जाए तो वो पढ़ते नहीं। अधिकांश बच्चे, छोटे बच्चे तो भय के कारण ही पढ़ते हैं। और जब बच्चों पर हम लोगों ने अध्ययन किया, इस बार हम लोगों ने उनसे पूछा कि जब हम लोग आपको डांटते हैं तो आपको कैसा लगता है, तो वो कहते हैं कि दीदी हमें थोड़ी देर तक, मतलब दस मिनट तक तो कुछ समझ में नहीं आता और कुछ याद भी नहीं होता, आप क्या बता रहे हैं ये भी समझ में नहीं आता। और ये जब उन-, उनसे हर व्यक्ति जैसे कहते हैं कि प्रशंसा और सम्मान का भूखा होता है, और बच्चों को यदि जब प्रोत्साहन देते हैं तो वो बहुत जल्दी आगे बढ़ते हैं और, और ज़्यादा लर्न करने लगते हैं। तो महाराज श्री मेरा ये क्वेश्चन है कि आप, आपका इसमें विचार क्या है कि बच्चों को डांट से किस तरह और कितना प्रोत्साहन दिया जाए?
देखो, आप मेरे विचार पूछ रहे हैं, खड़े रहे दो मिनट, मैं अपना अनुभव बताता हूँ। हम लोग तो ठुक पिट के पढ़े, अपने ज़माने में तो ठुकाई पिटाई होती थी, होती थी कि नहीं बोलो? हाँ, और वो जो डिसिप्लिन है वो जीवन का अनुभव है। घर में भी ठुकते थे और स्कूल में भी ठुकते थे, है ना। और स्कूल में कुछ उदंडता करके गए और घर में शिकायत पड़ी तो घर में और ठुकाई होती थी। अब आज सिस्टम बदल गया। अब बच्चों को अगर किसी तरह की इस तरह की प्रताड़ना दे दी जाए तो उसे एक अपराध के रूप में देखा जाने लगा है। एक बहस का विषय है, मैं उस विषय में कोई राय नहीं देता, लेकिन व्यक्ति को मैनर्स तो सिखाना चाहिए, उसको अपने कर्तव्यों पर दिल रखना चाहिए। हमारी नीति की, की ग्रंथों के अनुसार अगर बात करें तो लाड ये चतुर्वर्षानी दस वाल वर्षा वर्षानी ताड़िए, जायते तु षोडशे वर्षे मित्रवत समाचरे। चार साल तक लाड प्यार रखो, दस वर्ष तक खूब कंट्रोल में रखे, फुल कस्टडी में। लालनाथ बहवा दोषा, ताड़नाथ बहवा गुना। ये नीति के वाक्य है। लाड में व्यक्ति बिगड़ता है और लात खाकर आदमी सुधरता है, डांट में सुधरता है। अब ये एक अलग विषय है, मैं बोलूँगा तो बहुत सारे लोग मुझे पुराने ख्यालों का इंसान कह देंगे, लेकिन आज जो खामियाजा है घर घर में देख रहे हैं, और इसकी एक वजह है। पहले बहुत संतान होती थी ना, तो ठुकने पिटने की ज़्यादा परवाह नहीं होती थी, अब एक ही होता है, और अगर हो जाए तो परिवार के लोग भी चढ़ बैठे। निर्ममता तो नहीं होनी चाहिए, पर डर होना चाहिए। मैं अपने ही अनुभव की बात कह रहा हूँ। हालांकि मेरा ये सौभाग्य रहा कि मुझे पूरे स्कूल के जीवन में एक बार के अलावा कभी पिटने का मौका नहीं आया। मैंने कभी ऐसा काम ही नहीं किया। शिक्षकों का आदर का पात्र रहा, और चूँकि शुरू से मेधावी था, कोई भी सवाल पूछा जाता था सबसे पहले मेरा हाथ उठता था, और जब कोई नहीं बताता था तो मैं उत्तर देता था। इसलिए मैं अनुशासन को सदैव ध्यान में रखा, कभी ऐसे बंक नहीं मारा और कोई उदंडता नहीं की, इसलिए मारपीट की कोई संभावना बनी नहीं, लेकिन ऐसा होता था। पर उस दौर में भी हमारे एक शिक्षक थे जो किसी को बहुत कम पीटते थे, और उनकी सजा थी दो छड़ी यहाँ पर, तीसरी छड़ी नहीं। अगर कभी दिए भी तो केवल दो छड़ी यहाँ पर देते। जबकि ऐसे ऐसे भी शिक्षक थे, मुर्गा बना देते थे, कुर्सी बनाते थे, ठोकते भी थे अच्छे से। वो जमाना अलग था, आज से तीस पैंतीस चालीस साल पुरानी बात मैं कर रहा हूँ। तो वो ठुकाई भी करते, लेकिन वो दो छड़ी पर वो बोलते ऐसा थे कि सब व्यक्ति के हृदय में बात बैठ जाती थी। यदा कदा ही किसी की पिटाई होती थी, पर उनसे सबसे ज़्यादा लोग डरते थे, और जो ठोकते थे उनको लोग अंदर अंदर गालियां भी देते थे। तो अति कहीं नहीं होना चाहिए। लाड और डांट अंतर हाथ संभाल के बाहर मारे चोर, ये उक्ति होनी चाहिए। बच्चों को लिहाज तो सिखाना ही चाहिए, डांट के बिना शिष्य और शिष्य का
भविष्य ही क्या।
भविष्य कहाँ। ये गुरुदेव ने लिखा है, बिल्कुल यथार्थ लिखा है। तो थोड़ी डांट तो चाहिए ही चाहिए, केवल प्यार प्यार में तो कहते हैं ज़्यादा मिठास में कीड़े पड़ जाते हैं, इसलिए मिठास के साथ थोड़ा संतुलन भी होना चाहिए, खटास भी होनी चाहिए।
नमोस्तु महाराज।
इसके बाद तैयार रहेंगी अशित अर्चना वेनाडा गुणायतन ट्रस्टी कोलकाता।
नमोस्तु महर्षि।
उसके बाद तैयार रहेंगे प्रियल जैन खुरई सागर।
नमोस्तु महर्षि। महर्षि, और मोक्ष मार्ग में बढ़ने के लिए विनय, वैयावृत्ति और वात्सल्य बहुत कंपलसरी है। तो इन तीनों गुणों को हम बढ़ाने के लिए क्या करें जिससे हम अपने मोक्ष मार्ग को प्रशस्त कर सकें?
बहुत अच्छा भाव प्रकट किया है। मोक्ष मार्ग में विनय, वैयावृत्ति और वात्सल्य तीनों बहुत महत्वपूर्ण हैं और इन तीनों को बढ़ाए रखने के लिए हम क्या करें? हम जिनके मध्य रहते हैं उनके गुणों की प्रति दृष्टि रखें, सेवा भाव अपने अंदर उत्तरोत्तर बढ़ाते रहें। गुणानुरागी दृष्टि होगी तो हमारा अपने आप सामने वाले के प्रति लगाव होगा, हम विनय भी करेंगे और हमारे अंदर सेवा का भाव होगा तो स्नेह वात्सल्य अपने आप बढ़ेगा। ये दोनों चीज़ें ध्यान रखें।
अशित अर्चना वेनाडा गुणायतन ट्रस्टी कोलकाता अपने प्रश्न को रखें। उसके पूर्व में सभी आदिनाथ यात्रा संघ पानीपत से जो भी श्रावक श्राविका है अपने स्थान पर खड़े होकर परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए आशीर्वाद प्राप्त करेंगे। इसी क्रम में कोटा दिगंबर जैन समाज जो समूह आया ये सभी खड़े होकर परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए आशीर्वाद प्राप्त करेंगे।
बा, एक बारी बारी से, हाँ बोलिए।
नमोस्तु महाराज जी। महाराज जी, अभी आपका प्रवचन श्रृंखला कुरल काव्य पर हो रहा है, जो कि बहुत ही प्रेरणादायक है। कभी-कभी लगता है महाराज जी कि आप मेरे लिए ही प्रवचन कर रहे हैं। जो दोष आप दिखाते हैं हम सबको, तो लगता है कि सारे दोष मेरे अंदर ही है। फिर आप कुरल काव्य से उसको इतना सुंदर तरीका से समझाते हैं कि लगता है कि इसको अपनाए तो जीवन सुधर जाए। महाराज जी, कैसे आपके मन में आया कि कुरल काव्य से ही प्रवचन हो, और इसको समझते शैली भी आप बहुत अद्भुत तरीके से बताते हैं, तो महाराज जी ये कैसे होता है? बहुत ही अच्छा प्रवचन
मेरे मेरे मन में कैसे आया है तो बात का विषय है। जब तुम लोगों को लग रहा है कि मेरे लिए बोल रहे तो उतार क्यों नहीं रहे हो?
को उतारते हैं महाराज जी।
बस मैं सबसे एक बात कहना चाहता हूँ, प्रवचन का मतलब ही यही है जो सुनने वाले को लगे कि ये केवल मेरे लिए है। आप लोगों से एक सलाह देता हूँ, प्रवचन कभी मत सुनना, प्रवचन सुनना बंद कर दो। आप लोग प्रवचन सुनना बंद कर दो, गुरु की वाणी को मेरे लिए दिया गया मार्गदर्शन मान करके सुनो।
प्रवचन सुनते सुनते तो जुग बीत गया। एक ही मानसिकता, महाराज का काम सुनाना, हमारा काम सुनना, सुनना ही मेरा धर्म है। नहीं, सुनने को धर्म मत मानो, धर्म करने के लिए सुनना शुरू करो तो कहीं जाकर जीवन बदलेगा। तो मैं तुम्हारे माध्यम से सबसे कहूँगा कि आप सुने तो उसे इस तरीके से सुने जो जीवन को स्पर्श कर सके। आपने पूछा कुरल काव्य को ही क्यों चुना? अब मुझे प्रवचन तो करना ही, और आप लोगों को रोज नया नया प्रवचन चाहिए, तो नया नया प्रवचन चाहिए तो नया नया आधार तो कुछ ना कुछ चाहिए, तो कोई ना कोई माध्यम तो चाहिए। कुरल काव्य से मैं बहुत प्रभावित हूँ। मैं अक्सर अपने प्रवचनों में कुरल, कुरल काव्य को उद्धृत करता रहता हूँ।
हाँ।
पिछले वर्ष आचार्य कुंद कुंद के वांग्मय पर प्रवचन किया था। उससे पहले हमने अ से ह तक प्रवचन किया, तीन बार अ से ह तक हुआ, ए बी सी डी तीन बार पढ़ा दिया आप लोगों को।
सुड
हमने कहा इस बार कुरल काव्य हो जाए, अभी आधा के करीब हुआ है, आधा और बाकी है, चलेगा, लाभ लेते रहे। ये कुरल काव्य एक ऐसा ग्रंथ है जिसे हम संप्रदायातीत ग्रंथ कह सकते हैं, जिसमें सीधे अध्यात्म, नीति, आचार और धर्म चारों का समावेश है। जीवन मूल्यों का इतना सरस विवेचन अन्यत्र देखने को नहीं मिलता। तो मुझे लगा ऐसे सर्वोपयोगी सर्वग्राही ग्रंथ का प्रचार होना चाहिए। मैं प्रवचन तो अपने ही शब्दों में करता हूँ, उनके तो वाक्यों का आलम्बन लेता हूँ, उसको छोड़ करके भी प्रवचन कर सकता था, पर मैं सोचता हूँ इसके माध्यम से यदि लोग ग्रंथ से भी परिचित हों तो ज़्यादा अच्छा।
नमोस्तु महाराज जी।
मैं पुनः आवाज़ दे रहा हूँ, आदिनाथ यात्रा संघ के सभी यात्री पानीपत से जो यहाँ पर उपस्थित हैं, अगर यहाँ पर हैं तो खड़े होकर परम पूज्य मुनिवर के श्री चरण में नमन करते हुए आशीर्वाद प्राप्त करें। और अगले प्रश्न के लिए गिरीश चंद गुणायतन ट्रस्टी नौगामा वाशवाड़ा।
बहुत सुंदर आशीर्वाद।
नमोस्तु मुनिवर। आगम के अनुसार शांति धारा कब से शुरू हुई और इसका क्या महत्व है और इसके द्वारा हमारी इच्छा की मांग करना या पूर्ति करना कहाँ तक उचित है?
देखिए, शांति धारा के संदर्भ में जब मैंने आगम में देखा तो सबसे पुराना उल्लेख देखने को मिला आदि पुराण।
गुरुवर आश हाँ, मार्गदर्शन।
जब भरत चक्रवर्ती को सोलह अशुभ सपने आए, उसका मन उद्विग्न हो उठा, तो उसने अपने मन की शांति के लिए अनेक कर्म किए, बहुत सारा उल्लेख है, और भगवान का अभिषेक किया, ऐसा उल्लेख वहाँ मिलता है। वो अभिषेक शांति धारा का ही एक रूप है। शांति के लिए अभिषेक ही शांति धारा है। दूसरा, जब भगवान का जन्म कल्याणक होता है तो इंद्र शांति धारा करता है। माघ नंदी के अभिषेक पाठ में इति बृहत शांति मंत्रेण अभिषेकम करोमि, ये भी शांति धारा का उल्लेख कराता है। समझ गए? तो इन सब बातों से ये तो स्पष्ट होता है कि शांति धारा जगत की शांति के लिए की जाती है। अब आपका जो दूसरा पहलू है कि यदि हम व्यक्तिगत शांति के लिए शांति धारा करते हैं तो क्या दोष नहीं है? अरे हम तो रोज भगवान की पूजा के बाद शांति पाठ करते हैं कि नहीं? सारे जगत की शांति है और सारे जगत की शांति में मेरी भी शांति हो जाए, इसमें कहने में कोई दोष नहीं है, उसे लेकर के चलना चाहिए। इस प्रकार आज के इस सत्र को परम पूज्य गुरुदेव के चरणों में नमन अर्पित करते हुए मैं यहीं पर विराम दे रहा हूँ।
नमोस्तु मुनिवर।